ऑल राइट गाइज, एक बार फिर से स्वागत है आपका technical shrivastava यूट्यूब चैनल में। गाइस यार आज मैं आपको बताने वाला हूं कि प्रॉपर तरीके से कैसे appen के प्रोजेक्ट पर अप्लाई किया जाता है, जिससे कि आपको प्रोजेक्ट जल्दी से जल्दी मिल सकता है। सो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको ये सब जानकारी देने वाला हूं, इसीलिए वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, अदरवाइज आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर appen को ओपन कर लेना है। जो भी आपने अकाउंट बनाया है उसको ओपन कर लेना है। और जो लोग नहीं जानते appen क्या है तो मैं बता देता हूँ कि appen एक ऑनलाइन फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आपको प्रोजेक्ट मिलते हैं और उनके थ्रू आप अर्निंग करते हैं। तो सबसे पहले आपको appen डैशबोर्ड ओपन कर लेना है। देखिए मैंने यहाँ पर कर लिया है। एंड उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो प्रोजेक्ट्स वाला ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोजेक्ट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। अब गाइस बहुत सारे लोगों का एक क्वेश्चन और होता है कि भाई हम कौन से प्रोजेक्ट पर अप्लाई करें। तो देखो आपको क्या करना है, ऑल प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखा पा रहा हूँ, यहाँ पर ऑल प्रोजेक्ट लिखा हुआ है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। फिर आपको क्या करना है गाइस, आपको नीचे आना है। यहाँ पर ये जो डाटा कलेक्शन वाले प्रोजेक्ट हैं इन पर आपको अप्लाई नहीं करना है। अगर आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो, इन पे भी अच्छा खासा काम रहता है, बट इन पे उतना ज्यादा काम नहीं आता है। तो वो चीजें आप देख सकते हो। अगर आप चाहो तो इन पर ट्राई कर सकते हो, इनसे भी आपकी अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। ठीक है, तो मैं आता हूँ किसी भी एक प्रोजेक्ट पे आपको अप्लाई करके दिखा। सो गाइस देखिए आपको कौन सी प्रोजेक्ट पे अप्लाई करना है। देखिए यहाँ पर ये जो लिखा है ना सोशल मीडिया, इन वाले प्रोजेक्ट पर आपको अप्लाई करना है। देखो जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है चुचकी, प्रोजेक्ट का नाम है, सोशल मीडिया लेबलिंग का इसमें वर्क रहेगा। एंड यहाँ पर आप डिटेल वगैरह पढ़ सकते हो क्या क्या रहेगा। जैसे कि यहाँ पर लिखा है help improve social media feed content, मतलब कि आपको सोशल मीडिया पर जो भी कंटेंट आता है उसको आपको एवेल्यूएट करना है, मतलब कि उसका मूल्यांकन करना है। देखिए यहाँ पर लिखा है we are looking for a social media evaluator who can label the content of a post, मतलब कि जो भी पोस्ट वगैरह रहते हैं, जैसे इंस्टाग्राम पोस्ट हो गया, फेसबुक पोस्ट हो गया, तो उनके आपको जो है कंटेंट को लेबल करना है। ये लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, लंबे समय तक चलने वाला है, फ्लेक्सिबल आवर्स है। एंड यहाँ पर रिक्वायरमेंट क्या क्या है सबसे पहले वो देख लीजिए। यहाँ पर आपको 20 घंटे एक हफ्ते में देना ही है। आपको इस प्रोजेक्ट में 20 आवर्स पर वीक काम करना है। अटेंशन टू डिटेल, मतलब कि आपको ध्यान से इस प्रोजेक्ट पर काम करना होगा। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इस पर अप्लाई करना है तो क्या करेंगे, यहाँ पर आएंगे और अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। किसी किसी प्रोजेक्ट में डायरेक्टली अप्लाई हो जाता है एंड किसी किसी प्रोजेक्ट में अप्लाई होने में कुछ प्रोसेस रहती है। देखिए जैसे कि आप यहाँ पर सब चीजें लिखी हुई हैं, वेलकम टू प्रोजेक्ट चुकची, तो ये जो प्रोजेक्ट है कैसा नाम है इसका, तो इसी पे आपको अप्लाई करना है। सो गाइस देख सकते हैं आप यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ है। देखिए आपको क्या करना पड़ेगा, मतलब आपकी जो वर्क प्रोफाइल रहेगी वो कैसी रहेगी, मतलब कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहेगी इस प्रोजेक्ट में। तो देखिए यहाँ पर लिखा है this project seeks to identify post related to politician and social media issue.
मतलब कि आपको जो पॉलिटिक्स इशू रहते हैं, सोशल मीडिया इशू रहते हैं, जैसे किसी का जैसे कोई विवाद वगैरह हो गया, कंट्रोवर्सी वगैरह हो गई, तो उस पर आपको जो है उसको लेबल करना है कि कौन सी कैटेगरी में कौन सा पोस्ट आएगा। बेसिकली यही आपका काम रहने वाला है। तो ये चीज़ें आप पढ़ सकते हो। और मेन मेन चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर आपको एक दिन में चार घंटे वर्क करना रहेगा एंड आपको एक वीक में पाँच दिन तो वर्क करना ही है। अगर आप चाहो तो सात दिन वर्क कर सकते हो, लेकिन पाँच दिन यहाँ पर मैंडेटरी है। ओके गाइस, अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि कैसे आप इसको स्टार्ट कर सकते हो। तो पहले नंबर आपको क्या करना होगा कि आपको जो गाइडलाइंस दी जाएगी उसको आपको रीड करना है। रीड करने के बाद उसके बाद आपका एक क्वालिफिकेशन टेस्ट होगा, उस टेस्ट को आपको क्लियर करना है। देन आप ऑनबोर्डिंग प्रोसेस पर पहुंच जाओगे। अब आपको कौन कौन सी चीजों की जरूरत पड़ेगी, देखो बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं और बोलते हैं कि भाई हम ये चीज मोबाइल से कर सकते हैं या नहीं, इसीलिए मैं उनसे मना कर देता हूं कि भाई ये चीज आप मोबाइल से नहीं कर सकते। देखिए जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट विंडो, तो आपके पास कौन सा मैक या विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए और not a tablet, आपके पास कोई टेबलेट वगैरह नहीं होनी चाहिए, मतलब कि आप टेबलेट से वर्क नहीं कर सकते। एंड यहाँ पर है मिनिमम स्क्रीन रेजुलेशन, आपकी जो लैपटॉप का स्क्रीन है वो इतना होना चाहिए या पीसी का स्क्रीन इतना होना चाहिए, ठीक है। एंड उसके बाद आपके पास ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, हेडसेट विथ माइक्रोफोन। माइक्रोफोन क्या है, ऑप्शनल है, अगर ये नहीं भी होगा तो भी चलेगा, लेकिन ये जो कनेक्शन ये आपके पास होना चाहिए। लेकिन इसका भी आप टेंशन मत लीजिए, आप मोबाइल के वाईफाई से भी अपने पीसी या लैपटॉप को कनेक्ट करके इस काम को कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एंटीवायरस अगर आपके लैपटॉप में है तो सही है, अगर नहीं है तो ये भी ऑप्शनल है। अब देखिए क्वालिफिकेशन डिटेल क्या है। अब बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मैं ग्रेजुएट हूँ, क्या मैं इस वर्क को कर सकता हूँ या मैं नहीं कर सकता, मैं ट्वेल्थ पास हूँ, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, qualification will required a commitment of approximately one to two hour, मतलब कि ये जो क्वालिफिकेशन टेस्ट रहेगा ये एक से दो घंटे का हो सकता है। सेकंड थिंग आपको क्या जरूरी है कि आपको जो गाइडलाइंस दी जाती है उसको अच्छे से समझना है, ठीक है, सेल्फ स्टडी करना है उसकी। एंड उसके बाद है बाद आपको जो क्वालिफिकेशन टेस्ट देना है एंड रिक्वायर्ड स्किल मैं आपको बता देता हूं। देखिए स्किल आपके अंदर क्या क्या होनी चाहिए, तो देखिए पहले नंबर आपके पास कौन सी स्किल होनी चाहिए कि आप जो भी टास्क कर रहे हैं आपकी डिटेल टू एनालिसिस अच्छा होना चाहिए, मतलब कि आपकी सोचने समझने की क्षमता बढ़िया होनी चाहिए जब भी आप इस प्रोजेक्ट पर वर्क करते हैं। जैसे कि आपको क्या करना रहेगा कि ध्यान देने वाली बात रहती है कि बारीक से बारीक चीजों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। एंड यहाँ पर जो है गुड कम्युनिकेशन स्किल मांगा गया है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो नहीं भी होगा तो चलेगा। And strong bright and to spoken English language, मतलब कि आपकी इंग्लिश लैंग्वेज पर अच्छी कमांड होनी चाहिए, ठीक है। अगर नॉर्मल है तो भी आप कर सकते हो। एंड आपको इंटरनेट यूज करना आना चाहिए, ठीक है। एंड आप जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यूज करते हैं उनको आपको समझने की क्षमता होनी चाहिए। एंड देखिए अब यहाँ पर लिखा है स्पेशल रिक्वायरमेंट कोर आवर, अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो भी वर्क है वो यहाँ पर रात में 12 बजे से लेकर दिन में 12 बजे तक आपको ये काम कंप्लीट करना है यूएस स्पेसिफिक टाइम में। सैटरडे टू फ्राइडे आप ये काम कर सकते हैं। में आप यहाँ पर दो दिन की छुट्टी भी ले सकते हैं। तो अब अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, I have read इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, एंड गाइज यहाँ पर आपसे नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट साइन करवाया जा रहा है। नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट क्या रहता है कि आप किसी को नहीं बता सकते कि आप इस कंपनी में इस प्रोजेक्ट पर वर्क कर रहे हो, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, बट किसी को पता नहीं चलेगा, लेकिन फिर भी आपको इन चीजों का ध्यान रखना है। ये वाला एग्रीमेंट अगर आप चाहो तो पूरा पढ़ सकते हो, मैंने ऑलरेडी पढ़ के रखा हुआ है इसको, तो मैं यहाँ पर I agree कर देता हूँ। तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती है वैसे, लेकिन आप चाहो तो एक बार इसको रीड कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर होते हैं, मतलब कि ये जो आपकी ईमेल आईडी है, पासवर्ड है, और ये जो आपका आईपी एड्रेस आता है, यहाँ पर आपका जो है सिग्नेचर किए जाते हैं, तो आपको इस पर भी I agree कर देना है। ओके गाइस, तो यहाँ पर ये जो चीजें थी आपने यहाँ पर सारी की सारी कंप्लीट कर दी है। अब यहाँ पर प्रोसेस स्टेटस आ रहा है, मतलब कि ये जो आपका स्टेटस है ये अभी पेंडिंग। जब भी आपको ये प्रोजेक्ट दिया जाएगा तो आपको एक कॉन्ग्रेचुलेशन का मेल आएगा, प्रोजेक्ट का नाम लिखा रहेगा और आपसे बोला जाएगा कि आप इस टेस्ट को क्लियर कीजिए। अब बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भाई मैंने प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर दिया, अब मुझे कितने दिन का वेट करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पर एक दिन से लेकर साठ दिन तक का टाइम इसमें लग सकता है। एंड अगर आपको साठ दिन बाद भी रिप्लाई नहीं आता है तो आप फिर से प्रोजेक्ट पर अप्लाई करके देख सकते हो। सो गाइस इस टाइप से प्रोजेक्ट पर अप्लाई किया जाता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching.